कि अब वेलकम टू ओल देश्परेंट ओफ लाइब्रेरी एन इंफिरमेशन साइंस सभी विद्यारतियों का सवागत है जो भी लाइब्रेरी साइंस से बीलाइस, आप सभी के लिए कॉंप्रिटिव एक्जाम का फॉर्म निकला हुआ है CSDS के ये ओफिशल वेबसाइट पे हैं हम तो पूरा डिटेल बताएंगे क्या निकला हुआ है कौन-कौन से पोस्ट निकले हुए है क्या eligibility criteria रहेगी तो सारी बाते करेंगे इस वीडियो में तो आपसे request है अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर दे और अपने दोस्तों में जरूँ शेयर करें ता कि बाकी स्टुडेंट को भी हल्प हो जाए तो देखें पोजीशन फॉर डिप्टी लाइब्रेरियन, एड्मिनिस्टेटिव एन अकाउंट असिस्टेंट तो यह दो पोज जो है लाइबरियन के लिए निकला हुआ है तो चलिए इसमें हम देखते हैं क्या-क्या लाइब इसके अंदर जो है लिजिबिलिटी क्राइटीरिया रहेगी तो सबसे पहले देखें हां पर पोजीशन फॉर नॉन एकेडमिक स्टाफ नॉन एकेडमिक स्टाफ का जो निकला हुआ है CSTS that is Center of the Study of Developing Societies a leading social science research institute एक बहुत ही मतलब एक important social science research institute है जो कि डेली में है यह invite कर रहा है application for the post of deputy librarian तो पहले है detail deputy librarian का जो कि आप लोग library science कर रहे हैं तो आप इसके लिए फिल कर सकते हैं यह है यह निकला हुआ है CSDS का library is a research research library जो कि है एक research library है primarily used by member of the faculty and the staff of CSDS यह इनके faculty member और इनके staff ही यूज करते हैं यह library वी आर लुकिंग फॉर देखो ही इन लोग को किस तरीके के deputy librarian चे मतलब यह सारी बात इसमें बताया गया है तो यहां पर लुकिंग फॉर डिप्टी लाइबरेरियन तो लान तू लीड आ टीम आफ लाइबरी स्टाफ तो बिल्ड एंड मेंटेन दस सेंटर कलेक्शन ऑफ बुक एंड मल्टी मीडिया रिसोर्स मतलब कि यहां पर इनको चाहिए कि एक ऐसा लाइबरे डिप्टी अर्चाइब कलेक्शन ऑफ डॉकुमेंट मीडिया रिसोर्स और ओनलाइन कलेक्शन ऑफ ते सेंटर वुड वी हाइल हाइली अप्रिशियेटेड मतलब कि आप लोग के अंदर एक एबिलिटी होना चाहिए ताकि चीजों को जनरेट गैदर करें मेंटेन करें चीजों को कले करें डॉकुमेंट को मीडिया रिसोर्स को कलें ऑनलाइन कलेक्शन को चीजों को मतलब सही से और्गनाइज करके चीजों को रखें तो यह सब इनका मतलब होना चाहिए आपके अंदर एक मतलब कॉलिटी होनी चाहिए फिर उसके बाद रेलेवेंट एजुकेशन क्वालिफ विद कॉंप्यूटराइजेशन ऑफ लाइपरी तो आपके आपके पास एक तो मास्टर का डिगरी होना चाहिए दूसरा आपके पास इन्वेशन का एक तरह से मतलब होना चाहिए जैसे आपने कुछ नया इन्वेशन किया हो लाइबरी साइंस में फिर यहां पे आप इस आ एक पोस्ट है और एज लिमिट इसका रहेगा फिफ्टी यह जो कि लास्ट एज लिमिट है और जो भी मतलब रेक्सेशन है एस पर दा जो भी गोवर्मिंट का रूल है उसके अको मिल जाएगा पे स्केल आपको मिलेगा 37,400 से लेके 67,400 तक का आपका यहां पे स्केल मिलेगा अब यह एड्मिनिस्टेटिव ऑफिसर का है आप लोग चाहिए इसको पढ़ सकते हैं तो दूसरा जो पोस्ट है उसके तरफ चलते हैं जो कि है यहां पे डॉक्मेंटेशन ऑफिसर तो यहां पे है यहां पे मतलब आपके पास काफी मतलब जो लाइबरी एंवार्मेंट हो उसमें चीजों को मतलब मैनेज कर से करना है वो सारी चीजे स्किल आपको होना चाहिए और आपके अंदर अगर मतलब यहां पे इनोवेशन का अगर स्किल है तो वो मतलब बहुत अच्छा रहेगा फिर यहां पे दो कौलिफिकेशन की बात करे बैचलर डिग्री माँगा है लाइबरी साइन्स में और एक्सपीरियंस माँगा गया है डॉकमेंटेशन और वकिंग इन लाइबरी एट लीस्ट फ्री एयर और कंप्यूटर प्रफेंसी आपके अंदर होना चाहिए मतलब कंप्यूटर का भी नॉलेज होना चाहिए फिर उ 9,300 से लेके 34,800 तक आपको मिलेगा तो यह पूरा डिटेल था आई होप आपको यह सारी चीह समझ में आ गही होंगी अब नीचे चलते हैं कुछ जैसे कि यहाँ पर candidates जो है women and SCST candidates जो है या women है तो आपको यहाँ पर मतलब जरूर करना चाहिए application फिर उसके बाद last date की बात करें तो 6 अगस्ट 2021 है an application may be addressed to administrative officer center for the studying of the blocking society 29 राजपूर रोड डेली यहाँ पर online application may be mail to this यहाँ पर mail ID भी दी हुई है आप online application यहाँ पर mail भी कर सकते हैं या फिर अपना जो भी document वगरा है वो इस address पे आप भेज सकते हैं तो यह पूरा detail था I hope आपको आज का जो lecture है वो informative लगा होगा और अगर आप Delhi से हैं या इनेर अरांड से हैं इस form को जरूर फिल करेंगे तो मिलते हैं आप सभी से next video में तब तक के लिए धन्यवाद